हरे कृष्णा तब वक्तों का स्वागत करना चाहेंगे अमारे सब्ताइक सात्व्या ध्याएक चर्चास त्रमें प्रारम करते हैं प्रार्थना से प्रपन्न पारि जाताय तोत्र वेत्रैक पाणये ज्ञान मुद्राय कुरुष्णाय गीता मृतदुहे नमहा ओम अध्न्यान दिमिरांदस्य ज्ञाना अंजनशलाकया चक्षुरुन्मिलितम्येन सस्मय स्री गुरवे नमहा नमह ओम विष्णुपादाय कृष्णा प्रेष्ठाय भूतले स्रीमते बक्ति वेदांत स्वामी इतिनामिने नमस्ते सारस्त्व ते देवे गौरवानी प्रचारिने निर्विशेष शुन्यवादी पास्चात्य देशतारिने जय स्री कृष्ण चैतन्य प्रभू नित्यानंद स्री अध्वाइत गदाधर स्रीवास अडिगवर भक्त वरिंदा हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे तो पिछले सित्र में हमने घीता के साथ ले अध्याई के 28 विश्लोक के उपर चर्चा की थी ये शाम्त्वंतकतम पापम जनानाम पुन्य कर्मनाम ते द्वन्द्वमोह निर्मुक्ता भजन्तेमाम द्रडव्रताह ये शाम्तु किन्तु जो लोग कैसे है वो लोग पुन्य कर्मनाम जनानाम जो पुन्य कर्मनाम में लगे हुए है और पापम अन्तगतम जिनके पापों का अन्त हो गया है ते वे लोग तुफ्द्वमोह निर्मुक्ताहा द्वन्द्व रुपी मोह से वो मुक्त है और दुडव रताहा बिलकूल दुडव संकल्प करते हुए क्या करते है वे माम भझनते है थे बग्वान च कहते ही कि व्यों मेरा भजन करते है तो इसको हमने देखा था कि ये शान्टू परंत इस लोगों के बात कर रहें à इच्छा तता द्वेश्ट के द्वंद्व सिमुक्त होकर भगवान फ्रीकृष्ण का भजन करते हैं माम भजन दे तो इसलिए दोनों के अंदर भेद स्पष्ट करने के लिए तू शब्द का प्रयोग्या है किन्तु उन लोगों के लिए कौन से लोग पुन्य कर्म नाम जना पुन्य कर्म पुरुष्ण का यह क्या होता है इसकी भी अमने परिवाषा देखे थी जिन मनुष्ण ने अपने को तो भगवत प्राप्ती ही करनी है इस उद्देश को पहिचान लिया है अर्थात जिनको उद्देश की यहीं स्मूर्थी आ गई है कि मनुष्य शरीर भोग बोगने के लिए नहीं है प्रतियुत भगवान की कृपा से केवल उनकी प्राप्ति के लिए मिला हुआ है ऐसा जिनका दुर्ण निश्च्य हो गया है वे मनुष्य पुन्य कर्मा है तो यहां पर हमने पुन्य कर्म क्या था कि भगवान के प्रति समर्पन और मनुष्य शरीर म बक्ति मिलती है और भक्ति या भगवान के प्रिच प्रिच वह अन्यक किसी के ओपर निर्धारित नहीं रहता है को他 करेगा तो वह भक्ति नहीं है P Oui right वे मुद्ध टैने और भक्ति है तो पुन्ने और भक्ति अलग है इसके लिए अपने यह श्लोग व्याख्या स्वाध्याय सन्यास ही प्राप्नयाद यत्नवान अपी न प्राप्नयाद नहीं प्राप्त करते हैं प्रयत्न करने के बाद भी यत्नवान अपी इसके माध्यम से योग कर लिजे सांख्य काध्यान कर लिजे दान दीजे व्रत कीजे तब कीजिए अध्वरही कितन इससे नहीं हो सकती और यह सारे पुन्य कर्म हेवस्ते देखा जाए तो दान पुरत इत्यादी तो इससे भगवान की भक्ति की प्राप्ति नहीं हो सकती तो पुन्य कर्म नाम जनाम जो कहा गया है यह पुन्य कर्म हमने देखा था कि मनुष्य शरीर का सुदूइपयोग करके करना और ऐसा दुरुड निश्चे कर लेना कि मुझे इंद्रियतृत्ति नहीं लेकिन भगवान की सेवा करनी है वो है पुन्यकर्म नाम जनाव इसके इसका हमने एक जो है वो एक चार्ड देखा था कि पुन्यकर्म जो है इससे क्या होता है कि पाप जो है वो अम्चिकृप से नस्टा हो जाते हैं और इसका परिणाम है कि संपोर्ण पापों से मुक्ति विक्ति को मिल सकती है तो यह हमने पिछले बार देखा था, अगला शब्द हमने देखा था पाप अन्त गतम, जिन मनुष्यों के पाप नश्ट हो गए हैं तो आस्ते में हमने देखा था कि पाप की पड़ी परिवाशा क्या है? पुन्य की परिवाश हमने अलग प्रकार से लेखी और यहां पर पाप की परिवाश है इस प्रकार से है कि भगवान से विमुख हो जाना यहीं सबसे बड़ा पाप है और सबी पापों का यह मूल स्तुरोथ है तर्निंग अवे प्रम गॉड भगवान से विमुख हो जाना यहीं तो जो विक्ति इस प्रकार से जिसके पापों का अंत हो गया है इसे हमने इस प्रकार से समझा था कि वास्तों में धर्म के यह चार आधार भुट स्तंब होते हैं तपशा उचम दयासत्यम यह चार जो है वो धर्म के स्तंब है तो जो विक्ति का पाप अंत हुआ है इसका आरत है कि वहाँ अभी धर्मिक आच्रण कर रहा है धर्मिक आच्रण कर रहा है करता है वो जो यह धर्म के चार आधार भुट स्तंब है उन स्तंबों का रक्षन करता है न कि इनके उपर आघात करता है और हमने आफे देखा था की इसे यह चार कुरुत्य है जो इन चार आधारवुत्स स्तंबों के उपर आघात करते तो इस प्रकार से उसने अपने इन यह चार नियमों का वह विक्ति पालन करने लगता है इसलिए पापम अन्तगतम कहा गया है और वो सारे प्रकार के द्वन्द्व मोह से रहीत हुए है वे मनुष्य तो इसकी भी हमने परिभाशा देए थी कि मनुष्य का एक ही जब पारमार्तिक उद्देश हो जाए तो पारमार्तिक और संसरि कि एक साबिक प्रकार के द्वन्दव मिठ जाते हैं द्वन्दव हमने देखा था पिछले श्टोक में द्वन्दव की परिभाशा की सुक दुख शीत पुष्ण जय प्राजय लाभवनी यह सारे द्वन्दव हैं इन द्वन्द्वों से मुक्त हो जाना और इसलिए गवान कही जगव पर गीता में अपने धाम में जाने के लिए एक पात्तरता बताते हैं और वो है इन द्वंद्वों से मुक्त हो जाना इसलिए उसके बारे में भगवान दूसरे अध्याय में भी कहे हैं निर्द्वंद्वों कि हमने देखा था और उसके पश्चात पंद्रव्य अध्याय में भी इसी प्रकार कवर्ण आता है कोन भगवान के धाम में जाता है निर्मानमोहा जित्यसंगदोशा अध्यात्मनित्याविनिवृत्तकामाहा द्वंद्वईर विमुक्ता सुकदुक्षाम्यायर गच्छंत्यमूडः पदम अ वही शब्दक का प्रयोक किया गया है और क्या करते हैं वो भजनते माम दुडव्रताहा दुडव्रती होकर वे मेरा भजन करते हैं तो दुडवता तभी आ सकती है जब हम इस प्रकार से पुन्य कर्म या इसा निश्चय कर ले कि मुझे बगवान की भक्ति करनी है और जो ध इत्याग जब कर दे तब व्यक्ति के भजन में दुडवता आ सकती है दुडवरती कहने का तात्पर है कि हमें तो केवल भगवान की तरफ ही चलना है हमारा और कोई लक्ष नहीं है और कोई लक्ष नहीं है उसी व्यक्ति को दुडवरती कहा गया है कि ये भी चाहिए वो भ वहां भी जाना है जी नहीं केवल भगवान की तरफ चलना है अन्य कोई लक्ष नहीं है वह है दुडवरती और दूसरा भी हमने इसका आर्थ देखा था कि चाहिए कितनी भी बाद हैं क्यों ना जाए एक भक्त भगवान स्री कृष्ण का भजन कभी नहीं छोड़ता है और इ उसके विप्रीथ कुंति महारेने की प्रार्थना अधियाम लोग पढ़ते श्रिमत भागवत के पर्थंसकंद में तो वहां पर कुंति देवी कहते हैं कि है बगवान आपका दर्शन जब हो जाता है हमें तो इस बहुतिक संसार में उनर्जन्म रुपी चक्र का दर्शन न इसलिए विपदाएं आती है तो चलेगा इस प्रकार से दुड़वरती भजन जो है वो पुनका बन जाता है तो इस प्रकार से यह जो 28 श्लोक था उसमें भगवान ने बताया था कि जिन पुन्य कर्मा मनुष्चों के पाप नश्टो गए है विद्वंद्व मोह से रहित हुए मनुष्य दुड़वरती होकर मेरा भजन करते है तो वे भगवान के भजन में दुड़वरत से लगी जाते है तो अभी इ तो यह जो पिछले श्लोक से संबंद यह जो देखते हैं अलग-अलग आचार्यों की टिका से एक्चुली यह संबंद भी अलग-अलग बताया जाता है तो यह संबंद है खास करके मैं जो प्रयोक करता हूं वह है प्रमुकृप से श्रीदर स्वामी के टिका इन्होंने बगवत गीता के साथ तो श्लोक हर एक श्लोक का पिछले श्लोक से क्या संबंद है तो बिल्कुल अच्छे से उन्होंने प्रदर्शित किया हुआ है तो उसके माध्यम से हम परके क्राब सक्काइं करते हैं कि अहां पर आशारे से करता है जानने योग यह उसको जान जाते हैं ऐसा बद श्रीदर स्वामी तो स्लोक इस प्रकार से है तो यह हमारे साथ्वे अध्याय का सिकंड लास्ट श्लोक है साथ्वे अध्याय में तीस श्लोक है तो यह उन्तिस्वा और तीस्वा श्लोक यह बीज बोते है मैं आठ्वे अध्याय की शुरुवात के लिए इस श्रिंकला को यह हम लोग जान लेंगे क्योंकि आठ्वे अध्याय में शुरुवात में अर्जुन का प्रशना आएगा तो अर्जुन का प्रशन जो है वो इन दो श्लोकों के ऊपर आधरी थे उन्तिस वार तीस्वा श्लो इसलिए हम लोग समझने का प्रयाज करेंगे सर्वप्रतम हम इस श्लोक का अनवय देखते हैं दिव्य कृष्ण प्रुव मैंने आपको अन्म्यूट किया है नाव्य प्रवीं तो यहां पर संधी ज्यादा नहीं है केवाल दो संधिया हुई है श्लोक आसान है अब पिचे सब लोग दो-दो बार धोराएंगे जरामरन मोक्षाया जरामरना मोक्षाया माम आशृत्या आशृत्या यतंती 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 ये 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 सब्सक्राइब्धी रुटष नम इके टुटैर्याम अध्यात्मुम। अध्यात्मम अध्यात्मम कर्मा कर्म्म कर्म कर्म चा अख्लम अखीलं अखेल सवर्ण दिर्ग संध्य होती है चाखिलम स्लोक एक एक पात के साथ जरामर्ण मोक्षाया जरामर्ण मोक्षाया मामा शृत्यायत अंतिये अब्रम अध्यात्म कर्म चांखिलम अध्यात्म कर्मच अक्युन अध्यात्म कर्मच अकलम अमने पीचे बोले इंगे श्लोग प्रणाम् गुरुदे जरामरण मोक्षाय मामा शृत्यय तंतिये पे ब्रह्म तद्विदुकृच्णम अध्यात्मम कर्मचाखिलम् विश्वजीत प्रभु मैंने आपको अन्मियोट किया है। अध्यात्मं कर्मचाखिलंगु तल्यात्रश्कुष्णु मैंने आपको अन्मियोट किया है। तो आएए देखते हैं इस लोग का अन्वय किस प्रकार से है जरा मरन मोक्षाय जरा करता है संस्कृत में बुढ़ापा मरन कारता है मुर्त्यों मोक्षाय इन्चे मुक्ष प्राप्ति के लिए इन्चे मुक्त होने के लिए जरा मरन मोक्षाय जन्मा और मुर्त्यों इन्चे मुक्ति पाने के लिए ये जो लोग माम आश्रित्य मेरा आश्रय लेकर यतन दी प्रेत्न करते है यतन करता है प्रयतना यतनती इसलिए संस्कृत में सन्यासियों को यती कहते है यती यती राज यती करता है प्रयतनशील तो माम आश्रित यतनती मेरा आश्रे लेकर प्रयतनशील रहते हैं इसके लिए जरा और मरन से मुक्ष प्राप्ति के लिए ते वे लोग ये ते जिसे ज वह ब्रह्मा कुरुष्णम अध्यात्मम यहां पर यह जो कुरुष्णम शब्द है कि बहुत बार आता है गीद्धा में इसको ठीक से समझना चाहिए कुरुष्णम नहीं है कुछ लोग इसका उच्चारण गलत करते हैं तो कुरुष्णम का अर्थ होता है पूर्ण रूप स कंप्लीटली संपूर्ण रुप से अध्यात्मम संपूर्णम अध्यात्मम और अखिलम कर्म चॉठ अखिलम का भी अर्थ होता है संपूर्ण Sum% कर्मों को जैसे और ख्रिष्णकों कह seekers को है बहुएस को सारे ब्रहमांधर नायक सारे ब्रहमांधों के स्वामिrolling तो सारे कर्म के बारे में जो कुछ है वो सब कुछ जो है वो च और विदुहू जानते हैं, तो शुल प्रभुपाजी इसका हनुवाद इस प्रकाल से किये हैं, जो जरातता मृत्यू से मुक्ति पाने के लिए यतनाशील रहते हैं, वे बुद्धिवान वेक्ति मेरी भक्ति क करते हैं वैवास्तों में ब्रंव है क्योंकि व Je dvye कर्मों की विशय में पूरी तरह से जानते हैं आइए देख एक एकक शब्द जर्वक यह सर्वपर्थप जैसे मैंने बटाया ज्रा और मरन से मुक्ष पाने के लिए मैं तो जैसे मैंने खहा कि अलग-अलग संबंद बताते हैं श्लोकों में तो इस प्रकार से विश्माद चकरुटि थाकुर बताते हैं कि सात्वे अध्याय के सुलाववे श्लोक में भगवान कृष्ण ने चार प्रकार के लोग जो शर्णागत होते हैं उनके बारे में वर्णन किया था चतुर विधा कोई बताएगा वो श्लोक किसको याद है चतुर विधा चतुर विधा भषनते MAAM जनाह सुकृर्तिन और जुन आर्थो जिग्यासु अर्तार्थी ञ्यानी च भरतर श्भः तो इसमें भगवान ने तीन सकाम भक्तों का वर्णन किया था आर्थ जिद्यासु और अर्तार्थी तो इनका वर्णन क्या था इस श्लोक में भगवान जो है वो चोथे प्रकार के सकाम भक्त अर्थत मुक्ष कामी का वर्णन कर रहे है जड़ा मरण मुक्षायत बुढ़ापा और मुर्तिव इनसे मुक्ष पाने के लिए तो मुक्ष के अभिलाशा रखना ये भी वास्तों में ये है सकाम भक्त है तो तीन प्रकार के सकाम भक्त सुलावे श्लोक में चर्चा किये गए ये चोथे प्रकार का सकाम भक्त जो है वो विश्मा चक्रुटि ठाकौर इनकी आनुसार यहां पर भगवान वर्णन कर रहे हैं जरत मरन मोखशायां तो यह बहुत बड़ी समस्याएं वास्तों में जेका जाए तो कोई नहीं चाहता है इने जरारओ करता हैं went और मरन करता है मृत्यों तो बुढ़ापा और मृत्यों गीता में इस प्रकार से इनका और एक जगह दो जगहों पर वढ़नान आता है वास्तो में तो जो अभी हम लोग देख रहे है वो और तेरा व्याध्याय में भगवान एक बार और इनका वर्णन करते हैं इंद्रियार्थेश वैदाग्यम अनहंकार एवचा जन्ममृत्युजराव्याधी दुखधोशानुदर्शनम ये दुखों का जोती जब तेरव्यध्याय में भगवान कृष्ण ज्यान क्या हिवास्तों में उसका वर्णन करते ह उस समय ये श्लोक आते हैं तो तेरव्य अध्याय का आठ से लेकर के आठ नौदर्स ग्यारा बारा ये पांच श्लोक जो है वो ज्यान का वर्णन करते हैं ये पांच श्लोकों में जो वर्णी ते वह अग्यान है बाकी सब अग्यान है ऐसा बगवान बताते हैं तो एक ज्य जयान की परिभास देते हैं भगवान की जन्मा मुर्त्यू जरा व्याधी जन्मा मुर्त्यू जरा करते हैं बुड़ापा और व्याधी बीमारी इनका दुखों को देखना अनुदर्शनम यह एक ज्यान है तो कोई वेक्ति जब तरून है तब उसे लगता है तो मैं तो लेकिन ऐसा कोई बोली ने सकता मुर्त्यू भविश्य में आएगी क्योंकि कोई जानता ने कब आएगी राजा परिक्षित वो सोभां की शाली थे उन्हें पता चल गया था एक सब्ताबाद उनकी मुर्त्यू होगी लेकिन मुर्त्यू का कोई जैसे कोई प्रोड़क्ट बनत हां तो उसे विंवोड है इसा भी नहीं है, है तो वास्तों में जो शायरिक आ सकती है वही जो कारण है पुन हा-पुन्हा जन्म मुर्त्यू रुपी चक्र में आने का और ये जो कारण है जन्म नुर्द्यू का चक्र वह शायरिक को आ सकती और अत्रप्त काम नैं revenues त तक वैविक्ति मोक्ष नहीं प्राप्त कर जबता तो वे लोग अभी जिनकी बात हो रही है वो जरा मरन मोक्ष आया तो वह समझ गए है सर्वपरतम की यह सबसे बड़ी समस्या है और उसके साथ-साथ वो उसी के लिए चतुर्थ विवक्ति आई है इससे इस मोक्ष को की तरुक्ति ऋमाशा रकना और तीसरी बात है उसके लिए प्रयत्न शील होना तो यह तीसरे श्रिणी के वेक्तियों के बात यहां पर बताई जा रही है जरा मलन मोक्ष आया और की वल समस्थ्याओं को जानना नहीं है मुक्ष प्राक्ति के लिए प्रयत्न भी करना है यह माम आश्रित्य यतन्ति यतन्ति प्रयत्नशील है लेकिन किस प्रकार से प्रयत्नशील है माम आश्रित्य भगवान कहे रहे कि जो मेरा आश्रे लेकर यतन करते हैं इसलिए इसकाम भक्त कह यहां आश्रे लेना और यत्ना करना इन दो बातों को कहने का तात्परय यह है कि मनुष्य अगर श्वयम यत्ना करता है तो अभिवान आ जाता है कि मैं ने ऐसा कर लिया मैंने वैसा कर लिया सब कुछ मैं कर रहा हूं और यगर स्वयम यत्ना न करके किवल भगवान के आश्रे से सब कुछ हो जाएगा ऐसा जो मानता है भगवान कर लेंगे तो उससे फिर आलसी प्रवृत्ति आलसी और प्रमाद में लग जाता है इसलिए यहाँ पर दोनों बाते बताएं गए एक है माम आश्रित के भगवान क के उपर आश्रे लेकर के प्रयत्नशील है तो ऐसे कुछ लोग होते हैं जो केवल प्रयत्नशील होते हैं तो उन्हें भी कुछ मात्रा में साक्षातकार होता है लेकिन उसकी मात्रा सीमित होती है और जब वो माम आश्रित्य लग जाता है भगवान के उपर आश्रित जब हो सकता है तो वहां पर अलस्य और प्रमात को भी कोई स्थान नहीं है इसलिए दोनों का कॉंबिनेशन माम आश्रित्य यतंति तो भगवान का आश्रे भी है और प्रयत्न भी है तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन करके वह भक्तो जाय वो जरा मर्ण मोक्षा या इससे मोक्ष प्राप्ति के लिए वह विक्ति प्रयतनशील है और इतना ही नहीं वो जब इस प्रकार से भगवान के उपर आश्रित रहे कर जब आगे बढ़ता है तब उसका परिणाम क्या होता है तो भगवान वहां यहां यहां पर अर्ध जय वास्तों में है तो वह ब्रह्म है यह शब्द बहुत जो हे वह क्योंकि इसके अलग-अलग अर्थ होते है तो ये बहुत बार संभ्रम उत्पन्न कर देता है जिसे अभी तो हम लोग साथवाध्याय शर्चा कर रहे है जिसका शिर्षक है ज्ञान विद्ञान योगो नामस अप्तमोध्याय है तो जब आठवाध्याय आएगा उसका शिर्ष ही है बड़ा विचित्र अक्षर ब्रह्मयोगो नामस अश्टमोध्याय है तो ये ब्रह्म जो है तो क्या ब्रह्म जूती है या ब्रह्म क्या है उस ब्रह्म को जानते हैं मतलब किस से जानते हैं क्योंकि भगवान कहें ना कि माम आश्रिक्ते इसलिए कई सर्याचारे कहते है वह बहुत बहुत बार आप लोगोंने पी से सुन रखा होगा आह हम प्रुपजी लिगते ही मायावादी लोगों ब्रीद वाक्य होता है अहम ब्रह्मा है आत्मा ब्रह्मा है लेकिन उसके साथ साथ एक और ब्रह्मा है वो है परम ब्रह्मा जिसे तद ब्रह्मा कहां वेया है वह ब्रह्मा तो अहम ब्रह्मा के बारे में जानकरी होना ये एक सीमीत समझ है लेकिन परिपूर्ण समझ वह है जो ततत ब्रह्म को जान ले तो वे लोग उस तत ब्रह्म को जान ले उस ब्रह्म को उस परम ब्रह्म को उन भगवान को जान लेते हैं यह है पहला परिणाम दूसरा है ते कुर्चनम अध्यात्मम विदुहू वे संपूर्ण अध्यात्म को जान जाते हैं संपूर्ण तेवें विदूहू जान जाते हैं किसे अध्यात्म हम सब तो जान चाहिए कुई लोग बलते हैं कितना अध्यात्मिक वेक्ति है का आर्थ क्या हुआ तो अध्यात्म का अर्थ है वास्तों में जो शुद्धा आत्मा का स्वरूप जो भोतिक शरीर से बिन्न है उसे जानना यह है अध्यात्मा ये आत्मा कौन है ये भगवान का आउंश है जैसे 15 व्याध्याय में 17 लोक में बगवान बताते है न ममेवाम्शो जीवलों के जीवभूतह नातनह तो आत्मा का सुरू जान लेना यह शरीर है, यह आत्मा के उपर आवरण है, फिर वो स्थूल शरीर है, यह सुख्ष्म शरीर है, दोनों आवरणात्म कही है, ऐसा समझ ले न, और इस शरीर से मैं भिंन हूँ, मैं आत्मा हूँ, मैं अमा हूँ, मैं सुरूप, जीवर स्वरूप है कृष्ण attorneys का नित्य दास म इस संबन्द ज्यान से परिपूर्ण भरिभाती रुप से जो विक्ति अवगध है वे है ते कृष्णम अध्यात्मम विदु वे संपूर्ण अध्यात्म को अच्छे से जानते है इसका आर्थिया हुआ कि अपने स्वयम के स्वरुप को जान गए उसके साथ साथ दूसरे भी जो कोई जिवात्मा है वे भी भगवान के ही अउंश है ये भी जानना ये है अध्यात्म को जानना आगे भगवान कहते हैं तीसरा परिणाम ते अखिलम कर्म अच्छ विदु हूँ वे संपूर्ण कर्म को भी जान जाते हैं संपूर्ण कर्म को तो कर्म क्या है तो कर्म एक तो केवल एक शब्द नहीं है, वास्तों में इसमें कई सारी परिभाशाएं छीपी हुई है, जीसे हम लोग कहते हैं कर्म का नियम, मतलब कर्म करेंगे तो उसकी प्रतिक्रिया मिलती है, जीसे Newton's law है ना, एक थर्ड law, Dope reaction, there is equal and opposite reaction, तो कर्म है उसमें कर्म भी है, उसमें प्रतिक्रिया भी इंगित की गई है, तो इस सब कर्मों को और कornoिर स्वयम के कर्म भगवान के कर्म को भी कोई जान ले, तो यहां पर कहाँ गया है, कि वैसं हम पूर्ण कर्मों के वास्तविक तत्व को जान जाते हैं, अर् यह संपूर्ण कर्म को तत्व से जानना श्रीदर स्वामी एक अलग ही परिभाषा इस अखिलम कर्म की देते हैं कि यह संपूर्ण कर्म को जानता है कार्थ क्या है वे कहते हैं तत्साधन भूतम अखिलम रहस्यम कर्म जानन की तो वे कहते हैं कि भगवान ने पहले ब्रह्म के ब्रह्मा है प्राप्तव्यम जिसे प्राप्त करना है तो ब्रह्मा हो गया प्राप्तव्यम और प्राप्त करने के लिए जो साधन है उन साधनों को भी जानता है और वो साधन कर्म है कर्म कारत है कि जो साधन भूतम अखिलम रहस्यम कर्म जानता इसका आरत है कि वो भगवान क मेरे लिए प्राप्तव्य है तो उनको प्राप्ति के लिए जो साणन है जैसे नवविधा भक्ति ब्रृतु हो जाता है तो लगई-अ। तो वास्तों में यह जो तीन चीजे थी वो किस-किस को जानता है तद विदु हूँ तद ब्रह्मा कृष्णम अध्यात्मम और अखिलम कर्मच्च इसे भी जानता है तो तद ब्रह्मा हो गया यदि हम लोग इसे कह सकते है ट्रिपल एस तद ब्रह्मा वो है प्राप्तव्य व में प्राप्त करना है कि वो जानता है कि मैं आत्मा हूँ शरीर नहीं हूँ वो है साधक और अखिलम कर्मच्च वो सब कुछ विधी को भी जानता है कि कैसे मुझे उस प्राप्तव्य स्थान को प्राप्त करना है वो है साधन तो साध्य साधक और साधन इन तीनों को प्रु पूर्ण रुप से वे लोग जानते हैं ऐसा जो है वो भगवान बता रहे हैं और जो वे इस प्रकार से जान जाएंगे जन्यातव्य कहां जाता है कि जो सब कुछ जान गये हैं अभी जानने के लिए कुछ शेश नहीं है तो साध्य साधक और साधन इन तीनों का वास्तों में ज्यान होना यह सबसे बड़ा ज्यान है तो यहां पर जो है वो इस श्लोक में इस प्रकार से हमने देखा कि जो पिछले श्लोक में हमने देखा था कि वो दूरता पूर्वक मेरे भजन में लग जाते हैं जिनों ने ऐसा निश्चय कर लिया है कि मुझे वनुष्य शरीर मिला हुआ है और उससे मैं उसकी सफलता के लिए प्रयत्न करूँगा और भगवान की और अग्रसर होने के लिए प्रयत्न शिल्ड होंगा ऐसा उनका दूर लिश्चय हो गया है वह भगवान का भजन करते हैं और भजन करके वे चाहते क्या है या भजन करके उन्हें क्या प्राप्त होता है तो भजन करने का उनका तात्पर है कि जरा मरन मोक्षाय जरा बुढ़ापा और मुर्तिव इससे मोक्ष पाने के लिए तो इसमें हमने तीन शिनिया देखे थी कि वो ऐसे लोग है जो जानते ही नहीं है कि वास्तो एक समस्या क्या है जरा और मरन ये वास्तो एक समस्या इनको न जानने वाली लोग दूसरे लोग है वो जान जाते हैं कि ठीक है जरा और मरन ये समस्या है और तीसरे लोग है वे उसके लिए प्रयत्मशिल भी होते हैं कि इन समस्याओं से मुझे छूटकारा प्राफ्ट करना है मौक्ष प्राप्त करना है तो जरा मरन मौक्षा ये जैसे भगवान ने कहा था जन्ममृत्यों जरा व्याधि दुख्धो शान उदर्शनम इनके दुखों को वो जान सकता है इस समझ सकता है इससे बाहर निकलने के लिए ये जो लोग माम आश्रित यतनती वे मेरा आश्रे ल परिपूर्ण साक्षातकर उस वेक्ति को प्राप्ता होता है जो प्रेत्न तो करता है उसके साथ पाजवान के उपर आश्रित भी होता है क्यूंकि जो वेक्ती के बा constructive होता एक उस वेक्टि के अंदर अहंकार आ सकता है कि इसकुछ मैं कर रहा हूं या वेक्ति जो प्रयत्न नहीं कर रहा है कि वल भगवान की उपस आश्रित है तो उस वेक्ति के अंदर आलस्य और प्रमाद आ सकता है इसलिए दोनों शुब्दों को इकत्रित करके बता गया है कि माम आश्रित ते अतंति और इसका परिणाम क्या होता है ते वे लोग तद ब स्मूर्णा ओत्रम को ब्रह्मां को ब्रह्मा हमें देखा एक है अहम ब्रह्मा और है तत्द ब्रह्मा अस्मी मैं ब्रह्मा हूँ वास्त में वेदों का निशकर्षण नहीं है ये तो प्रारंबिक ज्ञान है आहम ब्रह्मा मैं Bradam me लेकिन क्या वहां तक ही सीमित्व method का वो भगवान को भी ब्रह्म के रुप में जान जाते हैं और उसके साथ कृत्नम अध्यात्मम संपूर्ण अध्यात्म को जान जाते हैं संपूर्ण अध्यात्म को जान जाते हैं कारता है कि स्वयम के सुरूप को जान जाते हैं कि मैं यह आत्मा हूँ ये नश्वर शरीर नहीं हूँ और इस आत्मा का भगवान के साथ क्या संबंद है उसे भी भली भाती जान लेते हैं इसलिए क्रिस्नम अध्यात्मम विदुहू और अखिलम कर्म चा विदुहू संपूर्ण कर्मों से भी वो अवगत होते हैं तो संपूर्ण कर्म से यह संपूर्ण कर्म कहते हैं यह नों प्राप्त करने का साधन जो है नवजिदा भक्ति इत्यादि को अखिलम कर्म है उसे जान जाते हैं को है तो हमने इसमें यह भी देख ता triple S कितत ब्रह्म जो है वो साद्य है कृष्णम अध्यात्म वो एक सादक है कि अपना सुरुप को जो जान गया है और अखिलम कर्म उससाध्य को प्राप्त करने के लिए जो साधन किया जाता है वो है अखिलम कर्म तो हमने इस प्रकार से साध्य, सादक और साधन को भी देखात जानते है कि सअधिभूतम अधिभूत को भी जानता है तो वो क्या-क्या जानते है और आज के श्लोक में तो भगवान ने तीन बाते मताएं जानते हैं उसकी चर्चा भगवान अगले श्लोक में करेंगे और वो हम हमारे अगले सत्र में देखेंगे बहुत बहुत धन्यवाद हरे कृष्णागर अंत्राश्यमत भगवत गीता की जैश्चिल प्रभुपात की चाह किसे का प्रशन है तो ले सकते हैं